अब हलो एवरिवन जैसे कि आप सभी को पता है कि यूपी पीजीटी और टीजीटी की वेकेंसी बहुत सारी आने वाली है तो इस वेकेंसी को फिल करने के लिए आपको क्या-क्या क्राइटेरिया और किस पैटर्न में प्रिप्रेशन करनी है क्या-क्या सेलिबस है इन सब करेंसी कि लिए नग्यवच कैसे करें स्लेव इसकाय उपने कि कुछ भी ना पढ़ जो आपके अग्जाम में आने वाला है शिक उतना केad за अध में और smaller पर नहीं जिसमें से एक या दो कॉशन साते हैं उन चैप्टर ना है मीच 부분ери ना करकेश में सिर्फ 80 परशन की में करनी है बट 80 परसेंट चुट भी 100 परसेंट तो चलिए जान लेते हैं कि हमारा स्लेबस क्या है हमें क्या क्या पढ़ना चाहिए और कितने मार्स का पीपर आएगा और हम इसको किस तरीके से क्रैक कर सकते हैं मैं अजली शर्मा आज आपको स्टार्ट कर रही हूं कि स्लेबस क् है और इसमें आपके एक्जाम में क्या आएगा और कितने टॉपिक आपको पढ़ना चाहिए चलिए स्टार्ट करते हैं देखिए आपको जो सलेबस है वह है यूपी पीजिटी मैथेमाटिक से लिबस के टोटल ओवराल जो यह से लिबस है यह आपको पढ़ना है यह बता है अलजबरा अब अलजबरा में यह पूरे पोर्शन और प्लस डिटर्मिनेंट और मैटिस यह इंपोर्टन है यह इसी भी है इसको आप लोग कर सकते हैं और इसकी प्रैक्टिस भी करिए आप फिर आपका मॉडर्न जबरा आता है मॉडर्न जबरा में सेट थियोरी खरण पिर खरणिर कर यह पुर्र फरीन चर्कीज? यह इसी यह इसपूरा आपको पड़ना है इजी भी है इसलिए आप प्रैक्टिस जरूर करें इसकी नेक्स्ट है कॉंप्लेक्स नंबर और डिमावर्स थेोरम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और PGT में आता भी है आप इसकी प्रैक्टिस बहुत अच्छे से करें फिर है अनलेटिकल जिमेट्री जिसमें 2D और 3D दोनों ही आते हैं तो 2D में तो आपकी आगे स्टेट लाइन रेप्रेजेंटिंग टू स्टेट लाइन सार्कल एलेप्स पैरावोला हाइपरवोला फिर आपका यह 3D है स्फेर क्यूब क्यूबाइड सिलेंडर कॉन यह सारे टॉपिक्स है ठीक है तो यह वाला टॉपिक भ देफ्रेंशिल क्यूलस यह पूरी मैग्बोन समझ लीजे जो यह क्यालकुलस है वह बहुत ही इंपरेंचियल क्यालकुलस क्या और डिफेरेंशियल एक्वेशन और इसके बेस कोश्चंगे और भी हैं इंटिक्रेशन के क्यालकुलस पाके वह आपको ज़रू करने बहुत ही important topic है इसको छोड़ना नहीं है बिल्कुल तो इसके बाद फिर next आता है आपका एक minute इसको थोड़ा बढ़ा कर देते हैं थोड़ा स्कूल करते हैं हाँ इसके बाद next आपका आ जाता है vector analysis vector analysis में 2D और 3D दोना important है और easy भी है यह किया जा सकता है इसके बाद next आता है आपका इसके बाद next back में था dynamics देखे dynamics है topic ठीक है और dynamics में क्या-क्या आता है velocity, acceleration, rectilinear motion, relative motion, motion under gravity, projectile, law of motion, impulse, work, power and energy, collision, elastic bodies यह सारा dynamic का part है और यह easy है कुछ-कुछ physics related भी है acceleration, velocity, retardation यह सब आमने उसमें पढ़ादा तो उसी से related है यह थोड़ा और अच्छा भी topic है बट करेंगे तो interesting भी है next है हमारा statics अभी stats में जो भी आता है वह क्या है composition and resolution of two forces equilibrium of three forces acting on a particle equilibrium of more than three forces acting on a particle यहाँ पर two forces था यहाँ पर three forces parallel forces momentum moments and equilibrium और central of gravity और friction यह भी कुछ-कुछ पार्ट की कुछ पार्ट physics का भी इसमें इंक्लूड है तो यह stats part है इसको जरूर करना है यह बहुत ही important है यह static है वह dynamic था और यह जो topics है यह बहुत ही important है तो आप इसको जरू करिए इसके बाद जो next आता है important theorems जो theorems है theorem मैं आपको next वीडियो में बताऊंगी कि कौन-कौन सी theorem important है और किसके लिए आपको ज्यादा focus करना है और theorem देखे डारेक्ट कभी state and prove आ जाता है कि statement आजाएगी और उसे पूछ लेंगे कौन सी theorem है तो ऐसे question भी आ सकते हैं या फिर आएगा आपका कि कोई भी theorem में उससे related application question आ सकते हैं जिसका application उसमें apply होता है ठीक है तो theorem से related हो सकते हैं जिसे काची इंटिक्राइब के बहुत सारे question बनते हैं वह आपको next video में बताएंगे कि theorem कौन कौन सी है और उसे related examples आप कौन से आ सकते हैं जो बहुत कम टाइम में solve हो जाते हैं shortcut method से solve हो जाते हैं अगर आपको कुछ point अगर या दें तो देखिए नेक्स एक इंपॉर्टन थे ओरम में नेक्स वीडियो में हो जाएगी फिर important questions important questions की हमने कुछ लिस्ट बनाई है हर टॉपिक के करीब 200 question 300 question 200 question ऐसे हर important topic के objective type हमने त्यार किये हैं तो वह objective टाइप के वीडियो आप हमारी success mantra academy के app में जाकर के वहां से ले सकते हैं जितने भी आपको कोर्स वगरा चाहिए वह सारा उसी में पढ़ा हुआ है आप पुरा देख लिजेगा और जो syllabus है वह हमने to the point ही बनाया है to the point means कि जिस topic से जितना आएगा जैसे हमने आपको सर्च करने की कुछ जरूत नहीं है और हमने खुदी पूरा रिसर्च करके पूरे बैक के पेपर्स पूरा देखकर वह पूरा सेट किया है तो आपको कुछ भी एक्जाम में पढ़नी की जुरूत नहीं है तो हर चैप्टर के हमने कुछ बनाए है mcq with explanation तो आप उनको जरू करिएगा ठीक है अच्छा इसके बाद आप देख लिए कि आपका पेपर कैसा आएगा तो पेपर के लिए सबसे पहले कि आपका जो पेपर होगा वह अब्जेक्टिव टाइप होगा अब्जेक्टिव टाइप पेपर मेंस option's mcqs होंगे उसमें टिक करना है सेकेंड है कि 125 कोश्चंस आपके एक्जाम में आएंगे और थार्ड है 4 मांक का एक कोश्चं होगा और 500 टोटल मांक का कोश्चं होगा लेकिन यहां 465 शिक्षा मित्र के लिए है जो टोटल पेपर 500 का बाकी सब के लिए है है सक्षा मित्र politics के लिए 465 एंप सिक्षा मित्र क्या होता है। सिक्षा मित्र है कि 2001 में सर्सिक्षा अभियान को को बढ़ाने के लिए राजी सरकारों ने कुछ टीचर्स नियूक्ट किए थे तांगि बच्चों की पढ़ाई ना रुके और वो आगे बढ़ते रहें तो basic सिक्षा के लिए ये टीचर्स नियूक्ट किया गया थे और उन टीचर्स को सिक्षा मित्र कहते हैं तो हर राजी की सरकारों ने सिक्षा मित्र रखे हुए उनके लिए जो एक्जाम है वह 465 मार्क्स का होगा लेकिन अभी भी इस पे कुछ डिसक्षन चल रहा है कि शायद आगे आने वाले टाइम में सिक्षा मित्रों की वी जो टोटल मांक्स यह वाले होंगे पेपर वह फाईवंडेट का यह होने वाला है बाद इसमें डिसक्षन चल रहा है मेडि subsidies playing purchase तो आपको अपने सेलेक्शन के लिए क्या करना है सबसे पहले आपको टू दपॉइंट अपना स्लेबस देखना है उसके एकॉर्डिंग जो जो पार्ट्स आपके आपको आते थे इसी थे आपको समझ में आते थे उनको को पिक करना है और उनमें से चाप्टर के रिविजन करने हैं कोश्चंस ए टूजट पूरे कर लेने हैं और उसमें से आप 80% कर लिजे और 20% में जो आपके चाप्टर वीक थे आप उनको छोड़ सकते तो इस मेठेट से अगर आप प्रैक्टिस करेंगे और प्रिप्रेशन कर हैं उनके सबके लिए हमने आपके लिए एसाइनमेंट और कोशन पेपर तैयार किये हैं जो हमारी सक्सेज मंतरा अकैडमी की एप में पड़े हुए हैं तो आप उस एप को डाउनलोड करके सीधर आप वो कोशन पेपर की प्रैक्टिस कर सकते हैं कि अगर यह आपने यूप यूपी का पेपर अपलाएं किया है तो यूपी पीजीटी पोस्ट के आप पेपर निकाली और मैस की प्रैक्टिस करने स्टार्ट कर दीजिए या आपने किसी प्रैक्टिस के लिए तो सभी के लिए आप यह काम कर सकते हैं तो आप प्रैक्टिस करिए यह बहुत इंबाड करें पहलेилось प्रैक्टिस कर लें फिर आप कोशन पेपर की पूरी-पूरी प्रैक्टिस करें टाइमर लगा हुआ है उसमें पूरा पेपर की प्रैक्टिस आप आम से इजी कर सकते हैं So friends, आज की वीडियो में इतना sufficient है, बाकि theorem के बारे में next वीडियो में बताएंगे, So आपके लिए all the best, all the best for your selection for exams.